चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, सबसे पहले वीडियो देखने के लिए इंतजार करते हुए नए जजबात के साथ, नए ताकत के साथ, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नया टॉपिक जिसका नाम है, उपर लिखा हुआ है क्या लेख हुआ है टॉपिक का नाम? वीडियो का इंतजार हुआ खतम, जहन, आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नया टॉपिक, और टॉपिक हमारा यह रहा सेल के विद्ध वहबल, कॉमा टर्मिनल विभांतर एवं आंतरिक प्रतिरोद में संबन्ध, रिलेशन अमंग्स, इलेक्ट्रो मोटिव फोर्स, टर्मिनल पोटेंशिल डिफरेंस, एंड इंटर्मिनल रेइस्टेंस और सेल कि अंच करणे बाते हैं, तो इससे पहले पाणी पीना बहुत जरूरी है, लन्च या डिनर के बाद पानीहिए, नहीं पीना चाहें, सबसे पहले हम यहांपर जो वाटर है, वाटरव पीने वाले है, मतलब जो उपर उपर की चीजें उनको बारे में पढने वाले हैं, क्य पढ़ेंगे कैसे पढ़ेंगे देख लोगी simple से बात है जो heading में लिखा हुआ है वही मैं तुमको बताने वाला हूँ क्या लिखा हुआ है फर्स्ट है हमारा विद्यद वाहक बल means electromotive force क्या है ये electromotive force means विद्यद वाहक बल है क्या अगर तुम लोगों के पास कोई भी सरकेट तुमारे घर में जो wiring हो रही है इसको भी सरकेट कहा जाता है तो कोई सरकेट है तो किसी भी observative charge को पूरे सरकेट में सेल के साथ में यागर हम लोगों के पास कोई torch का सरकेट बना हुआ है तो सेल के साथ पूरे सरकेट में charge को कती कराने में motion कराने में जो work करना पड़ेगा जो कारे करना पड़ेगा वही कारे कहलाएगा Electromotive Force, विद्धिद वाहग बल और इसको Capital E से शो करते हैं अब यह मत कहना कि यह बल है तो इसका unit Newton हो चाहिए ना, इसका unit Newton ना होगा इसका unit क्या बनेगा, volt बनेगा एक्चल में विद्धिद वाहग बल नाम बहुत पहले दिया गया था बट बाद में इसके नाम में कोई changing नहीं की गई क्यों? अगर changing करते हैं तो आगे के जितने भी concept है उन सभी में नाम को change करना होता इसनी यह थोड़ा नाम अलग है लेकिन good विप्रीत है जैसे के नाम नैंसुक बट आखे ठीक नहीं है आखे खराब है मतलब होता है कभी कभी प्रिकृती के opposite उसके अंदर property पाई जाती है चलिए छोड़ते हैं इस बात को बढ़ते हैं अपने terminal विभानते के तरफ terminal potential difference क्या है भई यह है क्या है terminal potential difference बहुत सिंद पहले हैं तुम लोगों को पता हो अगर हमारे पास कोई भी torch का circuit है छोटी छोटी चाइना की torch भी आजकल आती हैं market में पंदर से बी सुप्रे मात तुम ले के आ सकते हो सही कह रहे हैं नहीं कह रहे हैं तो उसमें जो circuit लगा होता है तो sale को हटा दो मतलब sale लगा हुआ है sale को हमें miser नहीं करना है तो किसी भी observative charge को total circuit में apply करने में without sale मतलब sale को हमें count नहीं करना है तो हमें जो work करना पड़ेगा उस work को हम कहते हैं terminal potential means terminal विभालतर और इसको capital V से लिखा जाता है V for victory and V for potential and V for potential difference विभांतर सब होता है और finally हमारा क्या है internal resistance of sale पहले बात तो क्या sale है क्या देखो बहुत simple से बात है sale एक ऐसा device होता है जो किसी भी type की energy को विद्य दूर्जा में electric energy में convert करता है इसको हम sale कहते है sale two types की होते है एक तो होते है primary sale और एक secondary sale primary sale use करने के बाद तुम charge नहीं कर पाऊगे जिने हम charge नहीं कर सके और दूसरे sale कौन से है charging वाले sale charging वाले sale आजी तो हम कहा करते है घर पे अपने तो second वाले sale होते है जिनका use करके हम उनको charge कर सके चलो sale की बात ही खतम करते है अब लोटके आते है इनका internal resistance होता क्या है दोगो गाइज ऐसा होता है किसी भी sale के अंदर जो substance भरा होता है ठीक है तो sale में current apply होता है sale में voltage भी होता है current sale के अंदर भी होता है current sale के बाहर भी होता है बाहर जो current होता है वो plus से minus चलता है और सेल के अंदर माईनस से फिलस चलता है उस माध्यम के अंदर जो सेल के अंदर भरा हुआ है तो सेल के अंदर जो माध्यम भरा हुआ है वो धारा के मार्ग में यिनि करंड के रास्ते में जो disturbance create करता है जो अवरोध उत्पन करता है उसी को मैं क्या कहूंगा तो मैं सो कहूंगा internal resistance आंतरिक प्रतिरोध और इसको small r से show किया जाता है तो यहां करके मैंने आपको इन सारे points के doubt clear किया हुए है अब मैं आपके सामने एक छोट ऐसा diagram बनाने वाला हूँ देखो सामने ज़रा ध्यान से यहां पर एक resistance लगाया यहां यह बैटरी लगाई और मैंने फिर से यहां पर एक resistance लगा दिया जबकि यहां का terminal potential v है resistance r है small r है capital e है plus है minus है current इसमें आई है इसके अलावा देखते रहो ध्यान से यहां पर small r क्या है हमारा internal resistance है तो एक बात समझने कि यह circuit के अंदर कि जो हमारा यह sale है जिसका electro motive force capital e है यानि विद्धित वहगबल capital e है यह total voltage capital e है तो जब इसको on किया जाएगा कहने का मतला जब यहां से current apply होगा तो voltage भी इसका create होगा इस resistance के corners पर इन विभानता स्थापित होगा तो इसमें से जो charge निकलेगा उस charge को संपूर circuit में total circuit में apply करने में जो work किया जाएगा यह work two type का होगा two types का पहला कौन सा होगा यह बात समझने की है पहला work इस capital r resistance के जरीए complete किया जाएगा second work इस internal resistance के जरीए complete किया जाएगा तो इन पर अलग-अलग जो force लगाया गया और उनसे जो work किया गया उनके work का जो addition होगा जो जो जोड़ होगा sale के total electromotive force means capital E के equal होगा लोकि यहाँ ना तो capital E होता तो ना ही यहाँ पर इस पर work करना परता और ना ही यहाँ पर इस पर work करना परता तो हम यह क्या सकते है क्या जो हमारा total work होगा कौन सा imbalance total work coverage adhyaan दियार्दियों सातियों और students और guys w is equal to w external plus w internal ये जो total w है ये क्या है पूछोगे मुझसे total w है capital E का work w external क्या है external resistance के जरीए complete किया गया work और इसके अलाबा w internal क्या है small r के द्वारा complete किया गया work तो सबसे पहले मैं बात करूँगा total work कितना होने वाला है इसको इसी लिए देखा तुमने इसी लिए मैंने इसको equation number first let कर लिया है कि पहले हम तीन इनों की value find कर लेते है फिर बारी बारी से value fit कर देंगे इसके अंदर ठीक है तो देखें E is equal to w upon q then w is equal to e q very simple formula अब इसके अराबा q is equal to क्या होता है it then w is equal to e i t equation number second अब इसी के बाद हम बात करेंगे w external की कैसे बात करेंगे इसके अंदर देखते हैं guys v is equal to तो कि इसके लिए terminal potential difference कितना है capital v है तो क्या करेंगे v is equal to w external upon q then w external is equal to q into v ठीक है guys अब यहाँ पर q is equal to क्या होता है it और v is equal to क्या होता है i r दोनों के दोनों formula कर दो fit इसके अंदर बताओ कितना हो जाएगा w external is equal to formula it into i r then formula क्या बनेगा हम लोगों के पास w external is equal to i square r t equation number क्या तयार होगा हमारे पास third equation number बन गई हमारे पास third बन गई ठीक है अब third equation बन जाने के बाद क्या रह गया अब वो कहोगे sir आपने r के लिए work find कर लिया capital e के लिए work find कर लिया लेकिन कहा गया कहा गया internal resistance का work आंति प्रतियोत का work यह small r का work चलो देर नहीं हुई ठेर जाओ यही करने वाले आप सबसे पहले यहां मैं इसको अलग अलग partition में दिखा देता हूँ ठीक है तो बात करते हैं w internal एक काम न करें हम long method यहां पर काहे use कर रहे हैं हम short method भी तो use कर सकते हैं we can use a very short method here कौन सा वाला अगर हम w internal की बात करेंगे तो भई series है current तो change होने वाला है नहीं time भी हम same रखने वाले हैं तो change क्या होगा capital r की जाएगे क्या जाएगा small r internal nice sense so करते हैं आपर देखो w internal is equal to i square small r t equation number 4 होगे रहे कितना simple अब करने ही वाले क्या है equation number 2 से w की value equation number 3 से w external की value equation number 4 से w internal की value सबके tune करने वाले है any question number first करें चलो let's play using रिखेंगे क्या है यहाँ पर हम first second third and four यहीं सभी questions का हम यहाँ पर use करने वाले है चलो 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 तो आजाओ जाओ जाओ फटना पर जल्दी से आजओ w की value कितनी हम लोगों के पास w की value है e i t e i t इसके अलावा w external की value है i square r t i square r t इसके अलावा w internal की value कितनी है i square small r t small r t let's check it out यहाँ से common क्या है common moment कुछ मतलो यहाँ t से यह t से यह t कर दो cancel जिनकी शकल सेम है उनको अड़ाओ यहाँ से बगाओ यहाँ से उनको क्या मचेगा हम लोगों के पास e i is equal to i square r plus i square r एक एक पावर यहाँ से हो गई cancel अब पावर की भागती हमारा आशा साफ हो गया चलो हम ही भागते हैं अब e is equal to i into r plus i into small r एक question number क्या लेट किया है इसको हमने 5 और साथ ही साथ देखो मैंने बहुत ही अच्छे से box में इसको बंद भी कर दिया अब बंद कर देने के बाद जैसे कि हम खाने के बीच में पहुच जाते हैं तो सोचते हैं कि जब डिनर या लंच कर रहे होते हैं तो और कौन-कौन से बीच-बीच में सबजियां vegetables खाए जाए खीरा खाया जाए या कुछ और खाया जाए या पानी पिया जाए तो अब वही वक्त आ गया यहां तक हमारा पूरा concept हो गया complete तो भहिया जब concept complete हुआ बात यह आती है question paper में किस तरीके से हम से पूछ जा सकता है बोर्ट के exam में तो guys आप सो वो कह सकता है कि I capital R small r और capital E में relation क्या होता है it's very simple यहां से common क्या है check करो पहले तो E is equal to I R plus R then I is equal to E upon R plus R लो जी लो तोहार लिये formula तयार हो गया now we completed the formula I is equal to E upon R plus R लेकिन यहां अगर बात खत्म हो जाती then it's not a physics तब इसको हम फिसको फिसको थोनना क्याते physics is a very complicated and very very simple and very interesting for us so it is not a end it's starting it's beginning of science so using again 5 using again equation 5 चलो 5 इसको करते है I R किसका formula होता है I R formula हम लोगों का होता है V V equals I R ohms law में यह formula आया था then E is equal to V plus I R then V is equal to E minus I R यह formula कहीं न कहीं हम लोगों को देखा वह लग रहा है यह कहीं न कहीं तो आया है सोचों कहां आया है कहां आया है याद नहीं आ रहा कहां आया है formula हाँ याद आया mathematics में gradient की question होती है प्रवर्ता की question होती है क्या होती है y is equal to c minus mx इसका मतलब क्या हो गया समझें तुम लोग इसका मतलब यह हो गया कि यहाँ पर और हाँ यह small r है थोड़ी mistake हम ने कर दी थी क्योंकि capital R वाले की value b हो गई है क्या है small r और यहाँ भी क्या है का हम लोगों के पास small r y is equal to c minus mx यह क्या होती है gradient equation क्या है यह gradient equation यानि प्रवड़ता की समीकर इस से में यह बात बिल्कुल clear हो रही है कि अगर हम graph तयार करें it means that हम potential difference terminal potential difference electromotive force capital E के between में graph lot करें तो हमें straight line एक straight curve मिलेगा वो भी gradient की form में कैसे मिलेगा यह की नहीं ने मेरे बात का चलो बनाई लेते हैं पहले हैं तो पहले हम यहां पर बनाते हैं ध्यान दो सामने वोड़ पर ध्यान वोड़ पर देना होगा मुझे पताए कि मूबाइल पर एट्स वगरा आते हैं थोड़ डिस्टेक्शन होता है लेकि नहीं तुम अगर डिस्टेक्शन करोगे तो टॉपिक कैसे समझोगे तॉपिक को समझने कि नहीं कम से कम दस से पंदर मेर्ट थोड़ा आराम से बैठा करो बात में जाके वाटर वाटर पानी कोल्डिंग जो चाओ पी सकते हो ठीक है चलो करते हैं स्टार्ट तो यहां पर हम बनाते हैं सब करोगे तो यहां देखो ध्यान से यह इस तरीके से हमने X Axis बनाई है यह Y Axis बनाई है और यह हमारा Origin Point बना हुआ है तो यहां हमने Capital E नीचे से उपर की तरफ और यहां हमने V की Value Zero कर दी दें E Equals क्या हो जाएगा Iर यहां पर क्या आएगा था ठीक है अब यहां क्या होगे हमारे पास यहां पर e की वैल्यू कितनी जीरो देन कितना आएगा v equals minus ir यह तो formula बनेगा इसका v equals minus ir यह formula हमारा e और v के बीच लेट हो रहा था लेकिन अगर यह formula हम बनाएं किसके लिए e और i के लिए मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ तो ग्राफ कैसे कैसे बन सकता है अगर हम बनाएं i के लिए तो i के लिए क्या होगा आप ध्यान देना अगर हम e पर आएंगे तो i की value कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी और जैसे ही i की value 0 हुई अगर इसके लावा हम आते हैं x-axis पर तो x-axis पर e नहीं होगा it means that e की value 0 होगी then v क्या होगा i r गुभी कैसा होगा minus का i r इसका मतलाब जो gradient होगा वो up नहीं होगा बलकि down होगा धाल समझते हैं आप जब भी कभी आप पहले जाते थे station पर अब भी station पर जाते हैं तो कहीं senior बनी भी नहीं होती है कुछ जगी जैसे कि senior कैसे बनती है इस तरीके से इसी होती है हम one v by one करके उतरते हैं लेकिन कुछ station पर यह सीडिया नहीं होती है यार फिसलने के नहीं होता है याद आए कुछ दिन और हम भागते भागते जाते हैं जब उतरते हैं तो बहुत कम फोर्स लगाना पड़ता हम लड़कते वोग जाते हैं और चरते समय बहुत जाता फोर्स लगाना पड़ता है तो इसी तरीके से यहां पर हमें यह ढाल ग्रिडेंट के रूप में दिखाना पड़ेगा चलो दिखाते हैं कैसे तो यहां से यह क्या हो गया हमारा small r तो इस तरीके से हमें straight line की form में एक ग्रिडेंट इसका मिल चुका है ठीक है अब इसक formula बन क्या है असल में यह है किस चीज़ का by chance exam में माल लो अगरी short question में आ गया तो क्या करोगे भई क्या होगा question में ऐसा हमें दिया हुआ जिससे हमको मालूम पर जाए कि भई यह v is equal to e minus ir है क्या करें ऐसा चलो मैं तुमको दारा question explain करता हूँ सो कैसे आएगा अगर उसने कहा discharging की question बता हूँ discharging equation यानि निरावेशन की समीकर निरावेशन की समीकर क्या होती है very simple आप लिख दोगे v equals e minus ir देख रहे हो यहाँ पर elective motive force में से ir decrease हो रहा है घड रहा है कम हो रहा है और जब elective motive force कम होगा इसका मतलब यह charging नहीं हो रही है यह discharging हो रहा है यह निरावेशन हो रहा है यह आवेशन नहीं हो रहा है डागराम कैसे बनाओगे इसका चलो इसके एक छोट आसा प्यार आसा डागराम बनाने की कोशिश करते हैं तो यहाँ इस तरीके से देख सकते हो यह पिलस माइनस आर कैपिटल आर तो यह क्या होगे हमारा discharging का circuit और यह क्या होगे हमारी discharging की equation अब हम बात करेंगे charging equation चार्जिंग equation यानि आवेशन की समीकर तो guys आवेशन की समीकर क्या होती है चलो इस बारे में ही थोड़ा सा discuss कर लेते हैं यहाँ V equals E minus IR था बहुत यह हम को देख करके यार कम से कम हिजवाले formula का यहाँ यूस तो हुआ लेकिन अब charging आगई charging में electromotive force घटता नहीं है बलकि जो कम हुआ उसको बढ़ाया जाएगा जैसे कि हमारे body में जब पानी के level कम होता है तो हम पानी PP की level को up कर देते है up to date कर लेते है बिलको सेम हमें इ लाना होता है इसको current चाहिए इसको voltage चाहिए ठीक है देन V equals E plus I R देखा आपने पहले कहता है minus यह क्या आगया plus क्यों आगया क्यों कि यहाँ पर charging की बात कर रहे है यहाँ आब vision की बात कर रहे है इसलिए यहाँ पर plus आगया अब इसके अलावा यहाँ थोड़ा सा partition और कर देता हूं हाला कि थोड़ा division काफी बड़ा हो चुका है अब इसके अलावा हमको एक काम करना पड़ेगा अब वो work क्या है इसका हमें diagram बनाना होगा charging का देखा यहाँ हमने small r plus minus capital r plus minus तो यह होगया हमारा charging क्या होगे हमारे यह charging v equals e plus i r बहुत सारे numerical बहुत सारे mcq बहुत सारे short question इसके पर बूचे जाएंगे इसलिए अपने आपको त्यार रखो अपने आपको ready रखो इस type की questions कि नहीं